बहुत ही स्पेशल video होने वाला है। एक ही video में मैं पूरा का पूरा पार्ट कंप्लीट कराने वाला हूँ और क्विक रिवीजन के टाइप में ये video लेके चलूंगा जिसकी मांग थी। और साथ दोस्तों आज 7:30 को मेरा लाइव है, याद से आपको LIVE SESSION का लिंक मैं नीचे दे रहा हूँ, जाके उसको फटाफट आपको लाइक कर देना है और आपको उस LIVE SESSION में आना है जहाँ पे बहुत ही जोरदार तरीके से हम चीज़ों को रिवाइज करेंगे। साथ में मैं आपको ये बता देना चाहता हूँ कि अगर आप मुंबई यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट हो तो आज कोर्सेज का जो प्राइस है दोस्तों आज हमने कम कर दिया है, थ्री ट्रिपल नाइन कर दिया है। अगर आप एसपीपीयू के स्टूडेंट हो, engineering mathematics 3 के स्टूडेंट हो, तो आपको सबसे पहले ये बता देना चाहता हूँ कि दोस्तों आपका एप्लीकेशन के ऊपर बहुत ही अच्छे से lectures मैंने डिजाइन किया है, जिसके कोर्सेज का प्राइस दोस्तों ट्रिपल नाइन कर दिया गया, तो आप आराम से जाके उस कोर्स को ले सकते हो। चलते हैं वन बाय वन चीजों को स्टार्ट करते हैं। अब देखो दोस्तों यहाँ पे मैं आपको सबसे पहले इस video में मैं क्या क्या कवर कराने वाला हूँ। ट्रेपेजॉइडल रूल, बाद में सिम्पसन 1/3, सिम्पसन 3/8, बाद में आपको यहाँ पे Runge Kutta method of second order मतलब यूलर्स मॉडिफायर, देन इसके बाद euler's method, देन इसके बाद Runge Kutta method of fourth order. मतलब इतना पूरा का पूरा टॉपिक आपका यहाँ पे हो जाएगा, मतलब लगभग आपके 10 टू 12 मार्क्स आपका यहाँ पे कंफर्म हो जाएगा। तो इसलिए बहुत ही अच्छे से पूरा का पूरा आपको video देखना है। दोस्तों देखो सबसे पहले मैं ट्रेपेजॉइडल, सिम्पसन और सिम्पसन 3/8 रूल से स्टार्ट करता हूँ। तो देखो यहाँ पे ये जो फॉर्मुलेज है, ये पूरे के पूरे फॉर्मुलेज भी मैं आपके दिमाग में बिठा देना चाहता हूँ। अब देखो दोस्तों यहाँ पे क्या लिखा है, ट्रेपेजॉइडल रूल। ट्रेपेजॉइडल रूल का जो फॉर्मूला है दोस्तों बहुत ही सिंपल सा फॉर्मूला है, एच बाय टू है दोस्तों, और साथ में दोस्तों एक्स प्लस आर है, पर याद रखना आर के साथ 2 है, तो ये चीज आपको पता होना चाहिए। तो देखो ये वाला फॉर्मूला आपके दिमाग में बैठ गया। ये फॉर्मूला याद करने का एक सबसे सिंपल सा तरीका है दोस्तों, ये भी एक्स से ही स्टार्ट होता है और यहाँ पे आपको 24 याद रखना है, पहला इवन लो फिर ऑड लो। तो ये देखो इस तरह से हो गया। तो ये देखो ये एक्स मतलब क्या होता है मैं बताऊंगा, ई मतलब मैंने बता दिया इवन और ओ मतलब ऑड, और एक्स मतलब एक्सट्रीम मतलब फर्स्ट एंड लास्ट वैल्यू, आपको समझेगा। देन दोस्तों इसके बाद इसके अंदर याद रखना सिम्पसन 1/3 के अंदर हम क्या करते हैं पता है, आगे 1/3 से एच को मल्टीप्लाई करेंगे तो एच बाय थ्री आएगा। यहाँ पे 3/8 को हम क्या करेंगे, एच से मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री बाय एच दिखाई दे रहा है, थ्री एच बाय एट हो जाएगा। और यहाँ पे क्या होगा पता है, 23 याद रखना है, और साथ में नाम तेरा तेरा गाना सुना होगा तो तेरा वाला याद रखना, टी आर दिखाई दे रहा है और साथ में ये। तो ये पूरे फॉर्मुलेस को एक मिनट video रोक दो और अच्छे से एक बार लिख के देख लो कि आपको लिखने आ रहा है कि नहीं। H H equal to B minus A upon number of, यहाँ पे क्या दिखाई दे रहा है दोस्तों, इंटरवल, आपको कितने इंटरवल रखने हैं। मोस्ट ऑफ द केसेस में कभी कभार हम 5 इंटरवल रखते हैं, पर अगर दिया नहीं है तो हम हमेशा 6 इंटरवल से सम सॉल्व करते हैं, ये हमेशा दिमाग में रखे रहना। अब देखो यहाँ पे वन बाय वन स्टार्ट करता हूँ। देखो पहला क्वेश्चन आपको दिखाई दे रहा है दोस्तों, ये एक क्वेश्चन अगर आप सॉल्व कर ले रहे हो तो इस टॉपिक में कोई भी क्वेश्चन आ जाए, बस दो तीन चीजें मैं आपको बताऊंगा जैसे ये सम सॉल्व होगा, कोई भी सम आ जाए आपको सॉल्व करने आएगा। मतलब ये टॉपिक 100% आपका आपके हाथ में आ गया ना, तो इसके अंदर आपको कोई बहुत बड़ा डेरिवेटिव इंटीग्रेशन कवर करना है, बस आपका ये कैल्सी होना चाहिए और फटाफट आप चीजों को कवर कर सकते हो। देखो दोस्तों सबसे पहली बात यहाँ पे हमें क्या करना है पता है, समथिंग यहाँ पे हमें इन्होंने जो जो हमें वैल्यूज दिया है उसके अकॉर्डिंग हमने यहाँ पे सभी चीज़ों को लिख दिया है। अब ये लिखने के बाद दोस्तों हमें अब दोस्तों यहाँ पे मैं h का वैल्यू निकालूंगा। H का वैल्यू निकालने के लिए फॉर्मूला क्या है दोस्तों, b, b मतलब ये वाला वैल्यू दोस्तों वन माइनस यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों जीरो, सिक्स इंटरवल में डिवाइड करूंगा तो यहाँ पे क्या है दोस्तों वन बाई सिक्स। आप चाहिए तो इसको पॉइंट में भी लिख सकते हो। अब दोस्तों यहाँ पे दो तीन चीजें जो मैं आपको बताऊंगा बहुत अच्छे से आपके दिमाग पे बैठा होना चाहिए। अब देखो दोस्तों यहाँ पे ये x है और दोस्तों ये y, y मतलब ये वाला जो पार्ट है, y इक्वल टू क्या आएगा दोस्तों one upon one plus x. अब दोस्तों यहाँ पे बहुत लोग हमेशा, मतलब ये मैं देखा हूँ कि हमेशा एक मिस्टेक सबका कॉमन होता है। आपको हमेशा इसका स्टार्टिंग दोस्तों यहाँ के नंबर से करना है। यहाँ क्या जीरो है तो पहला नंबर क्या आएगा दोस्तों जीरो। अब अगर पहला नंबर अगर जीरो आ गया तो दोस्तों दूसरा नंबर आप क्या लोगे पता है, दूसरा नंबर आप उसमें h को प्लस कर दो। जीरो में अगर वन बाय सिक्स को प्लस करूंगा तो वन बाय सिक्स होगा। फिर से आपको क्या करना है दोस्तों, यही h प्लस कर देना है। तो अगर फिर से अगर मैं h को प्लस करता हूँ तो दोस्तों यहाँ पे क्या हो जाएगा, वन बाय सिक्स में वन बाय सिक्स को अगर मैं प्लस करता हूँ तो आप डायरेक्ट टू बाय सिक्स लिखो, वन बाय थ्री भी लिख सकते हो, थ्री बाय सिक्स लिखो। फिर दोस्तों इसके बाद आप क्या लिख सकते हो दोस्तों, फोर बाय सिक्स लिख सकते हो। तो यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों फोर बाय सिक्स। फिर आप क्या लिख सकते हो दोस्तों फाइव बाय सिक्स। तो यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों फाइव बाय सिक्स, और यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों सिक्स बाय सिक्स मतलब वन लिख सकते हो। पॉइंट में भी आप लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। अब दोस्तों यहाँ पे अगर समझो कभी यहाँ पे पाई बाय टू है तो पाई के टर्म में जाएगा तो भी कोई दिक्कत नहीं है। बस आप याद रखना फर्स्ट वाला है, फिर उसमें एच को प्लस प्लस करते करते चले जाना, फिर ये लिखना, फिर एच प्लस करना हो गया। अब दोस्तों आपको क्या करना है पता है, यहाँ पे ये देखो y इक्वल टू जो भी आपको यहाँ पे इक्वेशन दिया रहेगा, कभी y equal to e raise to x दिया रहेगा, जो भी दिया होगा, बट एक चीज ध्यान रखो हंड्रेड परसेंट, कभी भी अगर दोस्तों y इक्वल टू समथिंग यहाँ पे साइन वाला टर्म है तो आपका कैल्सी रेडियन मोड में होना चाहिए। अगर रेडियन मोड में नहीं है तो समझ जाना आंसर गड़बड़ होगा। कभी भी अगर दोस्तों आपको ऐसा लिखा हुआ है लॉग एक्स लिखा है तो हमेशा आपको लॉग नहीं लेना है, डायरेक्ट जीरो बॉक्स मिलेगा, आपको एल एन लेना है। बट अगर दोस्तों कहीं पे अगर आपको ऐसा लिखा है log x to the base ten लिखा है तो समझ जाना लॉग लेना है कैल्सी में। तो बस ये अगर आपको बेसिक इन्फॉर्मेशन पता है तो आप इस टॉपिक में कोई भी आपको हरा नहीं सकता दोस्तों। अब देखो दोस्तों यहाँ पे बहुत ही अच्छे तरीके से हम चीज़ों को सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। अब देखो यहाँ पे मैं वन वन वैल्यूज रखूंगा। देखो ये जीरो अगर मैं एक्स की जगह पे रखूँ तो वन अपॉन वन यहाँ पे क्या आएगा वन। अगर मैं दोस्तों यहाँ पे देखो वन अपॉन, ये आप कैल्सी से फटाफट सॉल्व कर सकते हो, one upon one plus x के प्लेस पे वन बाय सिक्स अगर आप रखते हो तो फाइनली आपका आंसर क्या आएगा दोस्तों सिक्स बाय सेवन। यहाँ पे अगर आप टू बाय सिक्स रखते हो, अब देखो अलग अलग वैल्यूज रखो, टू बाय सिक्स रखोगे तो यहाँ पे आंसर क्या आएगा दोस्तों थ्री बाय फोर। अगर आप थ्री बाय सिक्स रखते हो, देखो बार बार उसको हटाना मत, वहीं पे बस थ्री को रिप्लेस कर दो। यहाँ पे बस अब देखो थ्री, थ्री बाय सिक्स रखोगे तो क्या आया टू बाय थ्री। फिर मैंने देखो थ्री को रिप्लेस करके बस फोर कर दे रहा हूँ, फोर बाय थ्री रख रहा हूँ तो क्या आएगा दोस्तों फोर बाय फाइव। फिर देखो फोर हटने के बाद फाइव बाय सिक्स अगर मैं रख रहा हूँ तो कितना आ रहा है सिक्स बाय इलेवन।
और दोस्तों फाइनली अगर मैं सिक्स बाय सिक्स रख रहा हूँ तो आंसर कितना आ रहा है दोस्तों? वन बाय टू। तो ये सब चीज़ें आपको कोई तकलीफ नहीं देगा और आराम से ये सब चीज़ों को आप कवर कर सकते हो। अब यहाँ तक की चीज़ें होने के बाद दोस्तों आपको सबसे पहले ये याद रखना है दोस्तों, ये वाई जीरो है, वाई वन है, वाई टू है, वाई थ्री है, वाई फोर है, वाई फाइव है, वाई सिक्स है। अब दोस्तों यहाँ तक की चीज़ें अगर कवर हो गई तो आपको अब क्या करना है, अब नेक्स्ट आपका टारगेट है दोस्तों, सबसे पहले हम कौन सा रूल लेंगे दोस्तों, ट्रेपेजॉइडल रूल लेंगे और ट्रेपेजॉइडल रूल से हम वैल्यूज निकालने की कोशिश करेंगे। I which is equal to formula देखो आपको याद होना चाहिए H by two X plus two R, जैसे मुझे याद है फॉर्मूला वैसे आपको भी याद होना चाहिए। अब इस फॉर्मूले के लिए बेसिक रिक्वायरमेंट क्या है दोस्तों, एक्स है। एक्स मतलब क्या होता है दोस्तों, first and last. First and last का फर्स्ट का आंसर क्या है दोस्तों, तो मतलब वाई जीरो और किसको आपको प्लस करना है, वाई सिक्स को। तो यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों, one plus one by two, तो फाइनली दोस्तों यहाँ पे थ्री बाय टू आएगा। अब दोस्तों यहाँ पे आप क्या करोगे पता है, आर को प्लस करोगे, आर मतलब रिमेनिंग वैल्यूज। अब जो बचा हुआ है सभी को प्लस कर दो, मतलब बचा क्या, ये और ये यूज हो गया है, तो ये जो बचे हैं सभी को प्लस कर दो। तो मैं डायरेक्ट कैल्सी में प्लस कर रहा हूँ, six by seven plus three by four plus two by three plus, गलती से एक आध वैल्यू भूलना नहीं है, three by five plus and six by eleven. एक बार चेक कर ले रहा हूँ, six by seven, three by four, two by three, three by five, six by eleven. Perfectly हमारा जो आंसर आ रहा है दोस्तों इससे three point four one nine two six आ रहा है। अब मुझे क्या करना चाहिए दोस्तों, आई का आंसर निकालना है। अब जस्ट ये पूरा का पूरा वैल्यूज यहाँ पे मैं रखूंगा, तो मैं यहाँ पे आपको रख के दिखा रहा हूँ। यहाँ पे देखो I which is equal to, यहाँ पे एच मतलब कितना है दोस्तों, one by six divide by two, X कितना आया दोस्तों, एक्स हमारा थ्री बाय टू आया, और प्लस यहाँ पे हमें टू इंटू आर का वैल्यू कितना है दोस्तों, three point four one nine two six. अब ये कैल्सी में रखो। अब देखो दोस्तों मैं कैल्सी में रख रहा हूँ तो ये वन बाय ये सिक्स नीचे आएगा तो ट्वेल्व हो जाएगा। एंड दोस्तों ये देखो यहाँ पे थ्री बाय टू और प्लस टू इंटू आंसर। तो फाइनली दोस्तों यहाँ पे जो मेरा आंसर मिला वो मिला I which is equal to zero point six nine four eight seven. तो परफेक्टली हमने फर्स्ट वाला पार्ट हमने सॉल्व कर दिया। तो फर्स्ट वाले पार्ट का, अ, zero point six nine four nine है, पर हमारा फोर एट सेवन आया, उसका मतलब भी सेम फोर नाइन होता है। अब दोस्तों ये पूरा का पूरा पार्ट होने के बाद अब आपके लिए बहुत चीज़ें ईजी हो जाएगी। अब दूसरी चीज़ क्या है दोस्तों, आपको कौन सा मेथड अप्लाई करना है दोस्तों, दूसरा सिम्पसन वन थर्ड रूल। अब देखो दोस्तों यहाँ पे सिम्पसन वन थर्ड रूल क्या बोलता है। अब यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे फॉर्मूला सबसे पहले आपको आना चाहिए। यहाँ पे वन थर्ड है मतलब एच बाय थ्री आएगा, यहाँ पे एक्स प्लस सेम है, मैंने क्या बोला था ट्वेंटी फोर याद रखो, ई मतलब इवन, ओ मतलब ऑड हो गया। अब क्या करना है दोस्तों, आपको अलग अलग वैल्यूज निकालना है। एक्स का वैल्यूज आपको पहले से ही पता है थ्री बाय टू है, ई का वैल्यूज निकालना है, ई यहाँ पे एक गलती आप कर सकते हो। देखो दोस्तों ये दोनों तो यूज हो गए, अब इसमें से ऊपर नहीं देखना है, इसमें से देखोगे इवन नंबर कौन से, ये वाई वन इवन होता है नहीं, इवन मतलब two four six eight even होता है तो टू आएगा, तो मतलब यहाँ पे मैं वाई टू को प्लस करूंगा और दोस्तों कौन आएगा वाई फोर को प्लस करूंगा, वाई सिक्स मत लेना क्योंकि ऑलरेडी यूज हो गया। तो फाइनली अगर वाई टू का अगर मैं वैल्यूज देखूँ तो वाई टू का वैल्यू कितना है दोस्तों three by four plus Y four का देखूँ तो थ्री बाय फाइव, तो फाइनली दोस्तों यहाँ पे twenty seven by twenty answer है। अब ऑड, ऑड के लिए अगर मैं जाता हूँ तो ऑड के लिए मेरा आंसर कितना आएगा दोस्तों, अब देखो ये भी यूज हो गया, ये भी यूज हो गया, तो ऑड जो बचा वो ऑड है, तो वाई वन, वाई थ्री और वाई फाइव। तो देखो यहाँ पे वाई वन का वैल्यू डायरेक्ट ले रहा हूँ six by seven plus two by three plus six by eleven. तो दोस्तों यहाँ पे फाइनली जो मेरा आंसर आ रहा है four seventy eight by two thirty one. अब आपको ये सब वैल्यूज इसके अंदर पुट कर दो, तो यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों एच, एच मतलब कितना आएगा दोस्तों one by six, one by six है तो मैं सिक्स नीचे लेके वन बाय एटीन कर दे रहा हूँ, मैं डायरेक्ट पुटिंग कर रहा हूँ। ये क्या आएगा दोस्तों थ्री बाय टू, ये क्या आएगा दोस्तों टू इंटू ई का वैल्यू कितना आएगा दोस्तों twenty seven by twenty seven by कितना था दोस्तों ट्वेंटी सेवन बाय ट्वेंटी था शायद, ट्वेंटी, एंड देन इसके बाद four seventy eight by two thirty one. तो दोस्तों फाइनली यहाँ पे जो हमारा आंसर आया, हाँ उसमें मैंने फोर से मल्टीप्लाई नहीं किया, ये गलती मत करना। यहाँ पे देखो मैंने फोर नहीं लिया, ये देखो फोर है तो पहले फोर से आप मल्टीप्लाई करोगे फिर, तो फोर से मल्टीप्लाई किया तो समथिंग हमारा आंसर दोस्तों आया I which is equal to zero point six nine three one six हो गया। अब दोस्तों नेक्स्ट आपको क्या करना है, ट्रेपेजॉइडल हो गया, सिम्पसन हो गया, अब कौन सा रूल अप्लाई करना है, सिम्पसन थर्ड बाय एट। अब देखो यहाँ पे दोस्तों नेक्स्ट पेज पे लिख रहा हूँ सिम्पसन थ्री बाय एट रूल। अब यहाँ पे अगर थ्री बाय एट रूल अगर आपको निकालने के लिए बोला तो क्या करना है, सिंपल सा आपको फॉर्मूला यूज करना है, उसके अकॉर्डिंग चीजों को सॉल्व करना है। तो यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों I which is equal to three H by eight, यहाँ पे क्या आएगा एक्स प्लस, यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों ट्वेंटी थ्री, और यहाँ पे तेरह मतलब टी आर आएगा समथिंग। अब यहाँ पे एक्स मतलब आपको पता है, टी मतलब क्या आएगा दोस्तों पता है, multiple of three. Multiple of three मतलब जैसे देखो फर्स्ट एंड लास्ट हो गया, ये दोनों हो गए। अब इसमें कौन सा ऐसा नंबर है जो थ्री के टेबल में आता है, यस ये, तो आपको वाई थ्री लेना है। यहाँ पे क्या लेना है, वाई थ्री। अब यहाँ पे आपका वाई थ्री आएगा, देन इसके बाद क्या आएगा, अच्छा है, इसमें बचा क्या है दोस्तों, अब वाई थ्री आपने यूज तो Y one, Y two, Y four, Y five, सभी को प्लस कर दो और यहाँ पे अलग अलग वैल्यूज रखो, ये भी आंसर आपका आ जाएगा। तो उम्मीद कर रहा हूँ कि ये पूरा पूरा पार्ट आपको बहुत अच्छे समझ में आया और बहुत ही सिस्टमेटिक वे में आप चीज़ों को सॉल्व करोगे। जैसे देखो मैंने यहाँ पे मैंने बोला कि आज अगर आप कोर्सेज लेते हो तो ये सब चीज़ें आपको सॉल्यूशन फॉर्म में और नोट्स के फॉर्म में फटाफट मिल जाएगा। देखो ये वाला मैंने सम सॉल्व करा है, देखो ये अगर मैंने बोला लॉग आया, यहाँ पे देखो बेस ई है, अगर बेस ई है तो आपको नेचुरल लॉग लेना है, या लॉग एक्स है तो भी नेचुरल लॉग मतलब वहाँ पे एल एन लेना है, ये ध्यान रखना है। तो देखो इस तरह से आपको अलग अलग सम का प्रैक्टिस करना चाहिए। देखो ये वाला भी सम हमने कंप्लीट किया है। अब दोस्तों ये पूरा का पूरा होने के बाद अब इस मेथड पे अगर कोई भी सम आता है तो आपको सॉल्व करने आएगा। बस एक चीज ध्यान रखना, कभी अगर वो आपको एग्जैक्ट वैल्यू निकालने के लिए बोलते हैं तो आपको वहां पे इंटीग्रेशन अप्लाई करना होगा और इंटीग्रेशन से आपको उसका आंसर निकालने की कोशिश करना है। जैसे यहाँ पे अगर आप देखोगे तो one upon one plus x का अगर आप एग्जैक्ट वैल्यू निकालोगे तो वन अपॉन एक्स का इंटीग्रेशन क्या आता है दोस्तों, लॉग एक्स, फिर उस पर लिमिट अप्लाई करो, आपका आंसर हो जाएगा। अब दोस्तों यहाँ तक की चीजें हो गई। अब चलते हैं दोस्तों वन बाय वन। अब मैं euler's method, तो मैं क्वेश्चन लिख देता हूँ, अब euler's method की ओर हम बढ़ते हैं दोस्तों। तो दोस्तों अब यहाँ पे हम चलते हैं आगे की ओर। अब देखो euler's method और यूलर्स मॉडिफाई मेथड, जिसे हम सेकेंड ऑर्डर रंजकुत्त मेथड ऑफ सेकेंड ऑर्डर भी बोलते हैं, ये दोनों में सर कुछ ऐसा बता दो कि जिससे ये हमेशा के लिए हमारे दिमाग में बैठ जाए। तो बहुत सिंपल सा फंडा बता रहा हूँ दोस्तों। देखो इसके लिए आप हमेशा याद रखना वाई एन, ये याद रखो। तो यहाँ पे क्या आएगा, उससे कम क्या आएगा दोस्तों, y n minus one plus यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों एच, और यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों एक्स एन माइनस वन, जो यहाँ पे वही सेम आएगा, और यहाँ पे क्या आएगा वाई एन माइनस वन, ये सेम है। अब थोड़ा सा इसको समझ के भी ले लो, जैसे अगर समझो यहाँ पे वाई वन है तो यहाँ पे उससे छोटा क्या लिखोगे वाई जीरो, यहाँ पे एच, यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों, मैंने बोला यहाँ पे जो है वही यहाँ पे, तो सेम यहाँ पे। अगर समझो यहाँ पे आप वाई टू लिख रहे हो तो यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों, उससे छोटा वाई वन, यहाँ पे एच, यहाँ पे मैंने बोला उससे छोटा क्या आएगा दोस्तों एक्स वन, और यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों वाई वन। अगर समझो आप वाई थ्री लिख रहे हो तो ये तो एक अगर आप फॉर्मूला याद रखते हो तो उस तरह के आपको सभी चीज़ों को कवर करने आएगा, बाकी आपको कोई इसमें तकलीफ नहीं होने वाला है ये वाले पार्ट। अब दूसरा ये है दोस्तों, इसके अंदर हम स्टार्टिंग में बस आप याद रखना, स्टार्टिंग में हम स्पेशल एक फॉर्मूला यूज करेंगे। फॉर्मूला मतलब ये तो सिंपल सा है, एक्स वन अगर मुझे निकालना है तो एक्स जीरो में मैं एच को प्लस करूंगा, मुझे एक्स वन मिल जाएगा, तो कोई दिक्कत नहीं। अगर मुझे एक्स टू निकालना है तो मैं उसके अंदर ये, ये वाला मैं आपको सिखा दूंगा, उसको कोई दिक्कत नहीं है। ये आप बस इतना याद रखो। अब देखो यहाँ पे यूलर्स मॉडिफाई मेथड के अंदर क्या होता है पता है, यहाँ पे सबसे पहले आपको ये वाला फॉर्मूला यूज करना है, ये वाला देखो यहाँ पे, मतलब आप सेम ये फॉर्मूला यूज करोगे वाई जीरो प्लस यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों एच यहाँ पे क्या आएगा एक्स जीरो और यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों वाई जीरो। ये जैसे ही आपने यहाँ पे यूज़ कर लिया यहाँ पे, उसके बाद आपको क्या करना है, इसका फॉर्मूला यूज़ करना है। देखो वाई वन लिख रहा हूँ और यहाँ पे वन लेना है। अब दोस्तों यहाँ पे जो आपने फॉर्मूला लिखा है, जैसे यहाँ पे मैंने वाई वन लिखा है तो उससे छोटा क्या आएगा दोस्तों, वाई जीरो आएगा। फिर यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों, यहाँ पे एच बाय टू आएगा, ये याद रखना, कोई फॉर्मूला नहीं याद रखना, एच बाय टू। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे ये जो पार्ट है वो सेम लिखो, एक्स जीरो वाई जीरो, और प्लस यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों, उससे ज़्यादा मतलब ये वाला पार्ट एक्स वन और वाई वन सेम हमने पूरा लिख दिया। अब सेम अगर मुझे आगे और जाना है तो देखो यहाँ पे टू लिख रहा हूँ, ये भी वाई जीरो, ये एच बाय टू, यहाँ पे भी same x zero y zero पूरा सेम आता है, एफ एक्स वन भी सेम आता है, बस ये वाई वन चेंज होगा, वाई वन ये वाला आएगा तो यहाँ पे वाई वन वन हो जाएगा और बाकी पूरा सेम है। अगर आप आगे और जा रहे हो तो यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों, y zero h by two f of x zero y zero, यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों एक्स वन और वाई वन का ये टू आएगा। सेम ऐसे ही आप आगे आगे जाते रहोगे और मोस्टली यहाँ पे हम रुकते कहाँ पे, जहाँ पे अगर हमारा पॉइंट के बाद कम से कम थ्री टू फोर डेसिमल अगर सेम आ गया तो यहाँ पे अपन रुक जाएंगे। बट कभी कभी इसमें कैसे होता है पता है, दो कंडीशन एक्स के दो वैल्यूज दिए रहते हैं, तो आप वाई वन निकालने के बाद फिर आपको क्या करना है दोस्तों, वाई टू भी निकालना है। अब इस फॉर्मूले के अकॉर्डिंग अगर मैं वाई टू निकालूं, जैसे यहाँ वाई वन है तो यहाँ वाई जीरो है, तो यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों वाई वन। अगर समझो यहाँ पे वाई जीरो है तो ये दोनों जीरो, तो वैसे यहाँ वाई वन है तो ये दोनों क्या आएगा दोस्तों। और सेम इसके बाद आपको ये फॉर्मूला यूज करना है। अगर समझो मैं इसके लिए बना रहा हूँ, फॉर एग्जाम्पल वाई टू का पहला वाला लिख रहा हूँ, तो वाई टू से छोटा क्या आएगा दोस्तों वाई वन, फिर यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों एच बाई टू, और फिर यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों एफ ऑफ, मैंने बोला यहाँ पे जो है वो रिपीट होता है तो एक्स वन और वाई वन, और यहाँ पे हम कौन सा रिपीट करते हैं दोस्तों ये एक्स टू, और यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों वाई टू। सेम ऐसे ही आपको जाना है। तो ये वाला जितना मैंने पार्ट बोला है उसको आपको एक दो बार लिख लेना चाहिए। उसके बाद देखो सम तो यूं ही आपको समझ में आएंगे। अब देखो यहाँ पे मैंने एक सम लिया है, सम आपको यहाँ पे देखो जो मैंने सम्स लिए हैं यही है, परफेक्ट है। हाँ। अब यहाँ पे find the approximate value of y using, यहाँ पे लिखा रहेगा using Euler's method, correct up to four decimal places. और दोस्तों यहाँ पे for x which is equal to zero point one use, ये जो आपको दिया रहेगा दोस्तों ये आपका एफ ऑफ एक्स वाई है, मतलब ये क्या आपको दिया है दोस्तों, सबसे पहले लिख दो f of x comma y which is equal to क्या है दोस्तों एक्स माइनस वाई स्क्वायर, ये हो गया। अब दोस्तों यहाँ पे हमें क्या बोला है दोस्तों, देखो यहाँ पे एट, एट यहाँ पे दिया है तो उसके बाद जो दो वैल्यूज रहेंगे, कभी-कभी वो इस फॉर्म में भी आपको दिया होगा, ऐसे भी दिया होगा, तो आप समझ जाना जो अंदर वैल्यूज है वो एक्स जीरो है, जो बाहर वैल्यूज है वो वाई जीरो है। ये हमेशा समझ जाना अगर ऐसे दिया है, पर अभी उन्होंने अलग-अलग दिया है, तो अपने को एक्स जीरो मिल गया जीरो और वाई जीरो कितना मिल गया दोस्तों वन। अब हमें क्या एच का वैल्यू भी उन्होंने दिया है, h which is equal to zero point zero two.
अब दोस्तों यहाँ पे find the approximate value of y, y का वैल्यू निकालना है correct up to four decimal places for x equal to zero point one. मतलब ये देखो मैं इसके लिए एक टेबल बना रहा हूँ जिससे आपको और अच्छे से समझ में आएगा। अब देखो यहाँ पे अगर मैं ये टेबल बनाने जाऊँ, अगर आप ध्यान से अच्छे से देखोगे, देखो ये बस आपके लिए टेबल बना रहा हूँ, ऐसा टेबल बनाने की कोई ज़रूरत नहीं थी। अब देखो दोस्तों यहाँ पे अगर सपोज मैं यहाँ पे x का वैल्यू ले रहा हूँ, यहाँ पे y का वैल्यू, x का इनिशियल वैल्यू आपको पता है x कितना है दोस्तों, जीरो है। अब अगर मैं इस जीरो के अंदर दोस्तों अगर मुझे इसके आगे वाला वैल्यू चाहिए तो मैंने क्या बोला, अगर आपको समझो x1 चाहिए तो आपको क्या करना है, x0 में h को प्लस कर दो तो आंसर कितना आएगा दोस्तों, zero plus zero point zero two, तो आंसर कितना आएगा जीरो पॉइंट जीरो टू। तो यहाँ पे आपको जीरो पॉइंट जीरो टू मिला। इसके आगे वाला वैल्यू चाहिए तो उसके अंदर फिर से इस h को ऐड कर दो, यहाँ पे जो भी आंसर आया जीरो पॉइंट जीरो टू के अंदर जीरो पॉइंट जीरो टू को ऐड कर दो, तो फाइनली दोस्तों आपका आंसर कितना हो जाएगा जीरो पॉइंट जीरो फोर। सर ये रुकता कब तक है, जहाँ तक आपको बोला है। देखो find the values of y correct up to four decimal places for x equal to zero point one, zero point one आगे आपको रुक जाना है। अब देखो अभी भी इसमें भी फिर और आगे चलो, इसमें फिर से इस h को ऐड कर दो तो zero point zero four plus zero point zero two अगर मैं करता हूँ तो यहाँ पे कितना है जीरो पॉइंट जीरो सिक्स। फिर से उसके अंदर अगर मैं ऐड कर रहा हूँ तो देखो दोस्तों जीरो पॉइंट जीरो सिक्स में फिर से जीरो पॉइंट जीरो टू को अगर मैं ऐड करता हूँ तो यहाँ पे क्या आ रहा है दोस्तों जीरो पॉइंट जीरो एट। फिर से अब मुझे और बॉक्सेस की ज़रूरत पड़ी है, कोई दिक्कत नहीं है, एक बॉक्स और एक्स्ट्रा कर लेंगे। तो यहाँ पे देखो zero point zero eight plus zero point zero two, तो फाइनली दोस्तों यहाँ पे जीरो पॉइंट वन, तो यहाँ पे जीरो पॉइंट वन आ गया। अब ये आ गया मतलब अपने को यहाँ पे रुक जाना है। अब ये सब वैल्यूज इसके लिए देखो, इसके लिए मुझे y का वैल्यू पता है, इसके लिए एक्स जीरो वाई जीरो यहाँ पे वन है, पर बाकी सभी के लिए मुझे क्या करना है दोस्तों, वैल्यूज फाइंड आउट करना है। तो यहाँ पे क्या है दोस्तों, ये एक्स जीरो है, ये एक्स वन है, एक्स टू है, एक्स थ्री है, एक्स फोर है, एक्स फाइव। यहाँ पे सेम आपको y one, y two, y three, y four और आपको इस एक्स फाइव के ऊपर आपको वैल्यूज निकालना है। अब देखो मैं आपको स्टार्टिंग सिखा दे रहा हूँ, हर एक सम का स्टार्टिंग ऐसे ही रहेगा। सबसे पहले आप क्या करोगे, आपने यहाँ पे एक्स वन निकाल लिया है दोस्तों, सब कुछ आपके पास आ गया है। अब देखो यहाँ पे अगर एट एक्स वन कितना है दोस्तों हमारा जीरो पॉइंट जीरो टू, और मुझे अगर वाई वन निकालना है तो वाई वन का फॉर्मूला क्या है, मैंने बोला वाई वन है उससे छोटा लिखो वाई जीरो। यहाँ पे यूलर्स है तो यूलर्स में हम एच बाई टू नहीं लेते, यहाँ पे डायरेक्ट फिर क्या आएगा एफ, और यहाँ पे जो छोटे वैल्यूज हैं वही हम यहाँ पे लिखते हैं। तो देखो यहाँ पे वाई वन है, यहाँ पे वाई जीरो कितना है दोस्तों, वाई जीरो का हमने देखो आंसर निकाला होगा वन है। एच का वैल्यू कितना है दोस्तों, एच का वैल्यू है जीरो पॉइंट जीरो टू। और दोस्तों एफ ऑफ एक्स मतलब एफ ऑफ एक्स वाला ये जो इक्वेशन है आपको यहाँ पे लिखना है। देखो यहाँ पे सेम, ये सबसे सेफ साइड है, सेम इक्वेशन आपने यहाँ पे लिखा, और यहाँ पे आपको एक्स जीरो और वाई जीरो के वैल्यूज पुट करने हैं। तो यहाँ पे y one one plus zero point zero two एक्स जीरो का वैल्यू कितना है दोस्तों, अगर हम वैल्यू ऑफ एक्स जीरो की अगर बात करें तो कितना है दोस्तों, जीरो है। वाई जीरो का कितना है दोस्तों, वन, और वन का स्क्वायर वन होगा। तो फाइनली मुझे क्या करना है, मेरे कैलसी से ये वैल्यूज प्लस करना है, one point zero point zero two zero minus one का होल स्क्वायर। तो फाइनली दोस्तों यहाँ पे जो मुझे वाई वन का जो आंसर मिल रहा है दोस्तों वो मिल रहा है जीरो पॉइंट नाइन एट। तो परफेक्टली हमें वाई वन का आंसर क्या मिला दोस्तों, जीरो पॉइंट नाइन एट, परफेक्ट है। अब दोस्तों आपको क्या करना है, वाई टू निकालना है। कोई दिक्कत नहीं है, आपने फॉर्मूले को समझ लिया है। वाई टू के लिए क्या होगा, उससे एक छोटा, फिर यहाँ पे एच आएगा, ये आएगा, यहाँ पे, हाँ यहाँ पे आप कौन सा वैल्यूज लिखोगे, मैंने बोला जो यहाँ पे, तो यहाँ पे वन है तो यहाँ पे वन और यहाँ पे भी वन, ये हो गया। अब यहाँ पे आप जब लिखोगे तो वाई टू आएगा, वाई वन कितना है दोस्तों, देखो ऊपर आपने निकाला है जीरो पॉइंट नाइन एट, एच कितना है दोस्तों जीरो पॉइंट जीरो टू, और यहाँ पे एफ की जगह पे क्या आएगा दोस्तों, ये एक्स और माइनस वाई स्क्वायर, बस यहाँ पे वन वन लिखना है। तो अगर मैं यहाँ पे बात करूँ तो zero point nine eight plus zero point zero two, X one की अगर मैं वैल्यूज़ की बात करूँ तो दोस्तों एक्स वन का जो वैल्यूज़ है कितना है, आपको यहाँ से ही मिल जाएगा। एक्स वन कितना है दोस्तों, zero point zero two, Y one कितना है दोस्तों, वाई वन की अगर मैं वैल्यूज़ की बात करूँ तो वाई वन हमने निकाला है जीरो पॉइंट नाइन एट का स्क्वायर है, भूलना नहीं है। अब बस वो यहाँ पे अलग अलग ये बस इक्वेशन चेंज होगा, बाकी हर एक सम सेम है। अब देखो मैं इसका आंसर निकालता हूँ, zero point nine eight plus zero point zero two, zero point zero two minus zero point nine eight का स्क्वायर, और फाइनली तो यहाँ पे जो मेरा आंसर आ रहा है दोस्तों वाई टू का मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ zero point nine six one one nine. अब देखो दोस्तों सेम टू सेम आपको क्या करना है, आपने अब वो आपको कहाँ तक जाना है दोस्तों, वाई फाइव तक जाना है। आपने वाई वन सॉल्व कर लिया, वाई टू कर लिया, वाई थ्री निकालो। वाई थ्री के लिए क्या करोगे, यहाँ पे टू हो जाएगा, यहाँ पे टू टू हो जाएगा, फिर वाई फोर निकालोगे, फिर वहाँ पे क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, थ्री थ्री हो जाएगा। फिर आप वाई फोर के बाद वाई फाइव निकालोगे, वाई फाइव निकालते टाइम यहाँ पे क्या हो जाएगा दोस्तों, फोर फोर हो जाएगा। तो ये आपको एक सीधा सीधा, अब आगे आप आराम से इसको सॉल्व कर सकते हो। तो इतना अगर आपने सम सॉल्व किया तो आगे आपको आ जाएगा। तो इसलिए एक दो सम का स्टार्टिंग का पार्ट आना चाहिए, फिर आगे तो आपको पता है कैसे सम सॉल्व करना है। अब दोस्तों ये पूरा का पूरा पार्ट होने के बाद अब नेक्स्ट यूलर्स मॉडिफाई पे आ सकता है। तो देखो ये फॉर्मूला इसीलिए मैंने यहाँ पे आपको प्रैक्टिस करा दिया, तो ये याद रखना इससे छोटा है। इसमें क्या होता है दोस्तों, इसमें बस एच बाई टू आएगा, ये ध्यान रखना। अब देखो यूलर्स मॉडिफाई का सब मैं आपको डायरेक्ट दिखा देता हूँ, तो आपको डायरेक्ट समझ में आ जाएगा, कोई तकलीफ नहीं रहेगा। कैलकुलेशन वाला पार्ट है, एक बार आपको ट्राई करना चाहिए, ओवर कॉन्फिडेंस में मत रहना। अब देखो दोस्तों यहाँ पे ध्यान से देखो इस सम को, बहुत ही अच्छे से देखना। सबसे पहले अगर आप ध्यान से देखोगे तो देखो using Euler's modified method y something 0.1 something दिया है गिवन that ये देखो यहाँ पे कंडीशन दिया है y of zero equal to one तो मैंने बोला कि ये आपका इनिशियल कंडीशन है। Y ऑफ़ ज़ीरो अगर आपको कभी ऐसा दिया है तो इसका मतलब क्या है दोस्तों, y of zero equal to one मतलब x zero का वैल्यू ज़ीरो है, y zero का वैल्यू वन है, ये तो पता चल गया। तो देखो इसलिए मैंने कहीं स्टार्टिंग में देखो लिखा है, ये देखो, और मैंने h का वैल्यू भी उन्होंने दिया है। अब दोस्तों ये होने के बाद मैंने तुरंत बोला कि आपको किसका वैल्यू निकाल लेना है, एक्स वन का। एक्स वन का वैल्यू हम कैसे निकालते हैं, इसके अंदर एच को प्लस करते आ गया। इसके बाद चाहिए तो आप टेबल भी बना के रख सकते हो, पर यहाँ पे कोई ज़रूरत नहीं है इस मेथड के लिए, टेबल के लिए, क्योंकि यहाँ पे हमें ज़्यादा आगे नहीं जाना रहता है, हमें किस पे जीरो पॉइंट वन पे निकालना है, मतलब एक्स, एक्स का जो वैल्यू है दोस्तों, अब देखो यहाँ पे हमने एक्स वन का वैल्यू जीरो पॉइंट वन है, जीरो पॉइंट वन पे ही हमें बस आंसर निकालना है। तो हम क्या करेंगे दोस्तों यहाँ पे देखो, पहला मैंने बोला कि पहले आपको यूलर्स वाला ही मेथड यूज करना है सेम। देखो यहाँ पे same to same y zero का वैल्यू कितना है दोस्तों, वन है, एच का वैल्यू मैंने लिया, एक्स जीरो और वाई जीरो, आपको क्या करना है, ये वाला इक्वेशन रखना है, और यहाँ पे एक्स जीरो वाई जीरो मैंने पुट किया, फिर वैल्यूज पुट किया, तो फाइनली वन पॉइंट वन आया, वाई वन का आंसर वन पॉइंट वन आया। अब आपको क्या करना है, मॉडिफाई मेथड पे आना है, वाई वन पता है ना ऊपर वन लिखते हैं, उससे एक छोटा लेते हैं y zero, h by two लेते हैं, और इसके अंदर एफ दो आता है। एक एफ दोस्तों हमेशा इससे रिलेट करेगा और एक एफ इससे रिलेट करेगा, बस याद हो गया है। एक एफ जो है एक्स जीरो वाई जीरो है और दूसरा वाला एफ इससे रिलेट कर रहा है, हो गया। और बस याद रखना एच बाई टू है। अब दोस्तों क्या है, यहाँ पे ये वाला जो आपका इक्वेशन है उसमें एक्स जीरो वाई जीरो रखो, यहाँ पे एक्स वन और वाई वन रखो। एक्स वन का वैल्यू आपके पास सही है दोस्तों, एक्स वन का वैल्यू ये देखो है, वाई वन का भी वैल्यू है दोस्तों, आपने निकाला है, पूरे वैल्यूज को सॉर्ट करो, आपका आंसर आ गया। अब देखो वाई वन आपने निकाला, हाँ ये कब तक सॉल्व करना है, पॉइंट के बाद जो है कम से कम दोस्तों थ्री टू फोर डिजिट क्या होना चाहिए, मैच होना चाहिए। फोर पॉइंट के बाद फोर डिजिट अगर मैच हो गया तो आपको तुरंत रुक जाना है। अब देखो मैं फिर से आगे की ओर जा रहा हूँ, देखो इसी सम को देखो वाई वन का टू ले रहा हूँ, सेम फॉर्मूला पूरा का पूरा, कोई चेंजेस नहीं है। वाई वन का टू में बस चेंजेस कहाँ पे होगा पता है, देखो मैंने क्या बोला स्टार्टिंग में वाई जीरो है तो ये पूरा जीरो होगा, ये वन है तो ये वन से रिलेटेड होगा, बट याद रखना कि ये देखो ये वाला बस चेंजेस होगा, यहाँ पे इसके पहले वाला पार्ट आएगा। अब दोस्तों यहाँ पे सभी मैंने सभी वैल्यूज को पुट किया, यहाँ पे देखो जो भी आंसर है पुट किया, ये मेरा आंसर है। फिर से यहाँ पे अगर मैं देखा पहले वाले में कितना था वन पॉइंट, यहाँ पे पहले वाले में कितना आंसर है one point zero nine five nine, यहाँ पे कितना है one point zero nine five six है, फोर डिजिट मैच होना चाहिए। फिर से मैंने आगे एक स्टेप किया, अब देखो वाई थ्री, वाई वन का थ्री लिया, पूरा सेम है, बस यहाँ पे वाई वन का उससे छोटा वाई टू आया, मतलब ये वाला पार्ट यहाँ पे उठा के लिख दिया। अब ये पूरे वैल्यूज पुट किया, ये देखो ये अब मैच हो गया, मतलब मेरा आंसर आ गया, हो गया।
अगर कभी कभार ये लोग ऐसा भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं दोस्तों, देखो यहाँ पे यूज द यूलर्स मॉडिफाई, मतलब ये एक अगर आप video देखते हो तो आपको 10 मार्क्स दोस्तों तुरंत confirm. Modify method, Runge Kutta method of second order, find the values of y, satisfy the equation, equation दिया है। अब देखो यहाँ पे लॉग मतलब यहाँ पे एल एन लेना है, अगर बेस 10 होता तो आप लॉग लेते। यहाँ पे देखो हमें इनिशियल कंडीशन दिया है दोस्तों, और यहाँ पे हमें दो वैल्यूज दिया है, मतलब एक बार पूरा का पूरा सम सॉल्व करना है, उसके बाद फिर से हमें क्या करना है, x इक्वल टू 1.4 पे सॉल्व करना है, मतलब यहाँ पे हमें दो वैल्यूज दिया है। अब देखो यहाँ पे correct up to 4 decimal places, तो देखो यहाँ पे इनिशियल स्टेज पूरा का पूरा सेम है, वाई वन लिया पूरा निकाला, देखो वाई वन का, वाई वन का, वाई वन का, अब कहीं ना कहीं मैच हुआ रहेगा। अब देखो ये 2.223, देखो 23319 है, 9 अगर हटाता तो यहाँ 2 हो जाएगा, मतलब ये दोनों मैच हो गए। अब मैच होने के बाद जो हमारा आंसर आया, अब देखो मैं अब नेक्स्ट स्टेप में जा रहा हूँ वाई टू की ओर, क्योंकि यहाँ पे अगर आप देखोगे सम में एक्स के दो दो वैल्यूज है, दिखाई दे रहा है, तो यहाँ पे यहाँ तक का पार्ट पूरा का पूरा प्रीवियस सम की तरह है, पर ये जब आपका आंसर आ जाएगा, ये जो भी आपका आंसर आ जाएगा दोस्तों, देखो ये वाई वन का जो भी आंसर आया 2.2332, तो आपको, आपने ये जो वैल्यूज है दोस्तों किस पे निकाला, 1.2 पे, तो यहाँ पे आपको ये समझ गया कि वाई वन का आंसर ये है और एक्स वन का आंसर क्या है दोस्तों 1.2। अब आपको क्या करना है, एक्स टू निकालना है 1.4 पे। तो देखो यहाँ पे, यहाँ पे अगर आप देखोगे, पहले मैं वाई टू निकाल रहा हूँ। अब जो मेरा फॉर्मूला था वाई टू से एक छोटा वाई वन, सेम यहाँ पे देखो वाई वन का जो मैंने पीछे वैल्यूज निकाला वो लिखा हूँ एक्स वन, और सेम यहाँ पे ये पूरा हो गया वाई टू आ गया। अब देखो यहाँ पे वाई टू चल रहा है, अब वाई टू में जैसे मैंने पीछे फॉर्मूला लिया था वाई वन था तो ये वाई जीरो होता था, वाई टू है तो वाई वन होगा, और ये वाई वन होगा तो ये दोनों सेम होते हैं, और ये वाला किससे रिलेट करता है, इससे करता है, और बस ये याद रखना कि यहाँ पे ये वन है तो उससे छोटा रहेगा। अब यहाँ पे आपको सभी वैल्यूज आपने यहाँ पे क्या लिख दिया, बस एक्स टू का वैल्यू आप कौन सा लिखोगे 1.4, एक्स टू का वैल्यू आपको पता ही है दोस्तों, देखो ये वाला है, इसमें एच प्लस कर दो आपको एक्स टू मिल जाएगा। फिर वही सेम फंडा आप पूरा आगे सॉल्व करो, फिर देखो ये आगे आपने सॉल्व किया, फिर जहाँ पे वो मैच होता है वहाँ पे आपको क्या करना है, सम को रोक देना। जैसे ये देखो कहीं पे मैच होगा वहाँ पे आपको आगे सम को क्या कर देना, कर देना है दोस्तों। देखो यहाँ पे मैच हो गया तो रोक देना, तो फाइनली अपना ये आंसर आएगा। तो इस तरह से ये पूरा का पूरा पार्ट आपको क्या करना है दोस्तों, सॉल्व करना है। सबसे simple method Runge Kutta method of fourth order है, सबसे सिंपल है। इसके अंदर बस ये बेसिक फॉर्मुलेज याद होने चाहिए। अब ये बेसिक फॉर्मुलेज सर कैसे याद करें, अरे बहुत सिंपल है। देखो आपको के वन है, के टू है, के थ्री है, के फोर है। के वन याद करने के लिए यहाँ पे क्या है, एच है, एफ है, एक्स जीरो है, वाई जीरो है, ये तो याद ही हो गया सबको।
के टू याद करते टाइम दोस्तों देखो के टू है, यहाँ पे सेम है, यहाँ पे भी सेम है, बस यहाँ पे क्या आएगा इसके साथ एच बाय टू और इसके साथ दोस्तों क्या आएगा पता है, इसके पहले वाला के वन बाय टू। देखो यहाँ पे इसमें भी सेम आएगा, के थ्री याद करते टाइम देखो याद करा रहा हूँ, H F same, X zero H by two ये सेम है, बस वाई जीरो करते टाइम ये वाला आएगा दोस्तों के टू बाय टू। तो ये ध्यान रखना, ये चीज का यहाँ पे ध्यान रखना। अब यहाँ पे, अब यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये, ये फॉर्मूलेज अपने को याद हो गए। अब यहाँ पे आप नेक्स्ट के फोर निकालना है दोस्तों। के फोर निकालते टाइम आपको एक चीज का ध्यान रखना है कि इसके अंदर बस स्टार्टिंग के ये दोनों में एच बाई टू है, इसके अंदर एच है डायरेक्ट और यहाँ पे डायरेक्ट के थ्री है, ये याद रखना। अब जैसे ये पूरा के वन के टू के थ्री निकाल लिए तो one by six K one K two K three K four, और मैंने बोला के वन और, अ, के टू और के थ्री को टू से मल्टीप्लाई कर दो और नेक्स्ट फिर आपका क्या आ जाएगा, आपको जो वैल्यूज निकालना है, फॉर एग्जाम्पल वाई वन निकालना है तो उससे छोटा क्या था वाई जीरो और प्लस क्या आएगा के, हो गया। अगर इनकेस अगर आपको एक और स्टेप बोल दिया कि नहीं और सॉल्व करो तो वाई टू है, यहाँ पे क्या आएगा वाई वन प्लस के आएगा। अब देखो यहाँ पे मैंने एक सम सॉल्व किया होगा, देखो यहाँ पे सम है, find the, uh, fourth order Runge Kutta method something something दिया है, इनिशियल कंडीशन है, एट एक्स जीरो पॉइंट टू है with H equal to something है। अब देखो दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले ये सम को आप सॉल्व करने के लिए किस तरह से सम सॉल्व करोगे, तो यहाँ पे ये देखो ये ध्यान देना है। इनिशियल वैल्यू आपका एक्स का कितना है दोस्तों, देखो यहाँ से पता चलेगा जीरो है। एच का वैल्यू कितना है जीरो पॉइंट टू है, तो अगर मैं इस एक्स के वैल्यू में अगर जीरो पॉइंट टू पुट करूँ तो जीरो पॉइंट टू, और अपने को जीरो पॉइंट टू पे ही चाहिए, तो मतलब ये जो सम है दोस्तों वो यहाँ पे एक ही स्टेप में सॉल्व होगा। पर कभी-कभी ऐसा होता है कि ये वैल्यूज यहाँ तक जाता है तो आपको दो स्टेप सॉल्व करने होते हैं, ये ध्यान रखना। चलो वो तो जाने दो स्टेप। देखो यहाँ पे आपने सेम ये सब सब कुछ लिया, देखो के वन निकाला, यहाँ पे आपने वैल्यूज जीरो जीरो पुट किया, इसका आंसर निकाला। ये कहाँ से लिया पता है ना, आपका एफ ऑफ एक्स का जो भी इक्वेशन दिया होगा, के वन आ गया। के टू का देखो आपने पूरा फॉर्मूला लिखा, एक्स जीरो का जो भी वैल्यूज था पुट किया, एच का जो भी वैल्यूज था ये भी पुट किया, ये भी जो वैल्यूज था सब कुछ पुट किया, इसको सॉल्व किया, और ये वैल्यूज फिर आपको क्या करना है, आपके इस इक्वेशन में पुट करना है, पुट किया और अपना के टू का आंसर आया। अब के टू का आंसर आने के बाद दोस्तों अब के थ्री निकाला, के थ्री में भी वही सभी वैल्यूज पुट करो, फॉर्मूले याद है, के थ्री आया, मतलब ये सबसे सिंपल मेथड माना जाता है। के फोर में भी सभी वैल्यूज को सॉल्व किया, आपका ये आंसर आया। फिर आपने सभी को प्लस किया और यहाँ पे के इक्वल टू समथिंग। अब यहाँ पे आपको पता है वाई वन निकालना है, Y zero plus K, Y one plus something, आपको यहाँ पे आपका आंसर आ गया। अब ये आंसर आने के बाद इन केस कोई ऐसा समय है, जैसे अभी देखो ये जो सम है, यहाँ पे फोर्थ ऑर्डर रंजकुत्त मेथड है, समथिंग यहाँ पे 0.2 दिया है, यहाँ पे दिया है। एच का जो वैल्यू बोला है दोस्तों 0.1 लेने के लिए, तो यहाँ पे इस केस में ये सम जो है एक स्टेप और सॉल्व होगा, क्योंकि देखो स्टार्टिंग वैल्यू जीरो है, उसमें एच प्लस करो 0.1, तो उस केस में बस इतना ही था, पर इसमें अभी तक हम अपने डेस्टिनेशन पे नहीं पहुँचे 0.2 में, और एक और बार करेंगे तो यहाँ तक, तो मतलब आपको एक बार y1 निकालना होगा, एक बार y2। इसके पहले वाले सबने बस हमने y1 निकाला, तो देखो ये सेम y1 निकालने के लिए सेम प्रोसीजर है पूरा। Y1 आपने पूरा का पूरा देखो सॉल्व करके यहाँ पे निकाल दिया। अब y1 निकाल दिया तो y1 आपने रख दिया, आपके पास x1 है। अब आप क्या करोगे, आगे के वैल्यूज निकालोगे, बस याद रखना। अब यहाँ पे जो आपका k1 का फॉर्मूला था h, यहाँ पे क्या x0 y0 था, अब यहाँ पे x1 y1 आएगा। सेम ऐसे ऐसे आप आगे जाओगे और आगे जाके पूरा का पूरा पार्ट सेम सॉल्व करोगे और सॉल्व करके पूरा का पूरा पार्ट और सिस्टमेटिक वे में आपका पूरा का पूरा आंसर यहाँ पे आ जाएगा। तो दोस्तों स्टेप बाय स्टेप अगर आपको और अच्छे से चीज़ों को देखना है तो मैंने बोला है कि आप जाके कोर्सेस में कोर्सेस को ले सकते हो, जहाँ पे मैंने मतलब स्टेप बाय स्टेप बहुत ही सिस्टमेटिक वे में पूरा का पूरा कैलकुलेशन किया है, जिसमें और अच्छे से आपको चीज़ें समझेगी। ये वन शॉट video था, फिर भी मैंने उम्मीद किया कि पूरा का पूरा मेथड कम टाइम में आपके दिमाग में बिठा दिया। मिलते हैं नेक्स्ट video में, बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद दोस्तों।